नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुनीता प्रिजापती लेकर के आई हूँ अपना सो जासूस या जर्नलेशन दोस्तों आज हम एक ऐसी कहानी के बारे में बात करेंगे जो पुलिस ने अभी तक खुलासा नहीं किया है अपराधी पुलिस की गिरफतार से दूर है खुले आम घूम रहा है यह हम इसलिए भी आपको बताना चाहते हैं ताकि इस सोके माध्यम से पुलिस इस केस में कुछ कारवाही करे अपराधी को कुछ सजा मिले जिससे पीड़ता को न्याय मिल सके नवंबर 2018 में महोबा कोटवाली छेतर के एक मुहला का मामला सामने आया था जिसमें पीड़त परिवार ने तीन साल की बच्ची के साथ रेफ होने की बात कही थे पुलिस ने इस मामले को संग्यानता में लिया और महोबा कोटवाली में मुकदमा पंजीकरत किया गया साथी बच्ची का मेडिकल परिछण भी कराया गया पर अभी भी अपराधी पुलिस की पकड़ से दूर है बाई हमारी जूगई बनी थी ये वाली जो हमने उस दिन रोड पे थी कि जो रोड पे उनने पोले पीछे अटा ले हम तो उनने तोड़ के जूगई को पीछे अटाते रहे तो दिन भार किया नहीं होगा तब थोड़ी मच्छों का टेम था, हलका हलका, तो बहाल लेट गए, जुगी के अंदर नहीं लेटे, तो दो धाई बजे के बीच में, मिया बीबी दोनों सो रहे थे, अगल बगल, दोनों बच्ची बीच में सो रहे थे, अब इतना मालूम नहीं है उनको, के बच्ची को कब अब नहीं उठा ले गए, कब नहीं उठा ले गए, के विल हमने देखा, तीन साड़े तीन बजे देखा के बच्ची नहीं है, फिर हम उसके बाद सब लोग भागे, एक एक गली से निकले, ढूडने को बच्ची को, तो सब लोग भागे और ते रोई चिल्याने, और कुछ लोग हमारे वहां चले गए, कोटवाली, कुछ लोग यहां परमानें तरफ चले गए, और हमारे कुछ इप अपंजा बाबा, यसे गली-गली में, सब लोग हम हो गए, बच्ची भी रहते हैं, जात्त रूव पंजा बाबा के, उस ओड्तों को मिली बच्ची, तो उनने सब को जगाया, बोला किसी की नई यह वहाँ, इतने में उन्ने बिठाला बच्ची को बिठाल के बिश्कोट इसकोट खुलाया और उनी बाबा साब ने फोन किया सो नंम्मर को, तो सो नंमर वाले पहुच गया उतने में हमारे इनका पापा पोँच गया, तो इनने और उन्ने यह केस नौवंबर 2018 का है पर अभी तक पुलिस अपरादी को नहीं पकड़ सकी है पीडित परिवार के अनसार पुलिस शुरू आती में 10-15 दिन उनसे पूशताज के लिए आई आसपास जाजबी के उसके बाद से पुलिस ने भी आना जाना छोड़ दिया है इसी कौन सी चीजें नहीं मिल पा रहे हैं जितसे अपरादी ऐसे घूम रहा है देखे घटना का जो समय है वो लगबग रात के दो से तीन बज़े के आसपास का था और सडक के बिलकुल अधेरे वाले स्थान के पास किये घटना थी इसलिए हमें वाँ पे सीची टीवी फुटेज भी सीधे तोर पे बहुत प्राप्त नहीं हो पये थे और कुछ नंबर्स भी आइडेंटिफाई हुए हैं मोबाइल फॉन्स जो है वो उन पे भी हम लोग पुना काम कर रहे हैं और लगतार प्रयासरत है कि कहीं न कहीं से कोई ऐसा कलो मिलें जिससे हम लोग घटना का नवरन कर सके हैं पीड़ित परिवार बंजारन जाती से था जो महुवा जिला में रहकर लोहे का काम करके अपने परिवार का जीवन यापन करता था आज भी वह परिवार उसी जोपड़ी के नीचे रह रहा है और अपना जीवन गुजार रहा है पर अपरादी खुले आम घूम रहा है पीड़ेत परिवार को डर है कि कहीं उनके साथ दुबारा से ऐसी घटना है ना घटे पर पुलिस कोई भी कारवाही नहीं गर रही अब यही हाफ़ा होने के बाद ऐसा लगता है कि फिर कोछ गड़ बढ़ना हो जाए अधी राध सोते है अधी राध जगते है डर की वज़े से तो अच्छे से नीदे ही नहीं लेते हैं जहांपर सरकार महिला सुरक्षा की बात कर रही है तरह-तरह की नीयम कानून बना रही है बेटी बचाव जैसे अभ्यान भी चला रही है वही पर महोबा की इस केस को लेकर के जो पुलिस का रवईया है क्या उससे लगता है कि महिलाय सुरक्षित है क्या हमारी बेटियां बच पाएंगी और इस परिवार को कितना इंतिजार करना पड़ेगा न्याएंगे तो दोस्तों ये थी हमारी अपराद की एक कहानी इस कहानी का बताने का मेरा यही उद्देश था कि दुबारा से ये केस खुले पुलिस दुबारा से इसमें कारवाही करें जिससे पीडित परिवार को न्याएं मिल सके दोफ तो ये थी हमारी कहानिया ऐसी ही कहानिया देखने के लिए बने रहे हमारे साथ हम फिर मिलते हैं अगले उसों में एक नई कहानी को लेकर तब तक लिए नमस्ता औरिये के लिए में वार को लाओ धुए बने रहे हमारे साथ आर नमस्ता बने ज़ी नमस्ता आर को लिए्ग हमारे साथ